Hello friends, welcome back to my new video. आज हम आपके लिए लेके आए हैं tata का नया मॉडल जो कि tata ने हाल ही में लॉन्च किया था new tata LPT 1916 BS6 phase 2 के साथ। इसमें आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, काउल में और एलपीटी में, दोनों में आपको ऑप्शन देखने को मिलेंगे। सबसे पहले मैं आपको इसका व्यू चेक करवाऊंगा, उसके बाद हम इसके एक्स शोरूम प्राइस और इसकी माइलेज के बारे में और इसमें आपको क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलेंगे उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं इसके व्यू की। यहाँ पे आपको प्यारी सी बैजिंग देखने को मिल जाएगी 1916 की, और नीचे की तरफ आपको रिफ्लेक्टर बार मिल जाती है वाइट कलर में, जो कि नाइट में आपका काफ़ी अच्छा सेफ्टी का पर्पज़ होता है इसका। और यहाँ पे आपको ग्रिल मिलती है ब्लैक कलर की, जो कि फाइबर की आपकी रहने वाली है। यहाँ पे प्यारा सा tata का लोगो मिल जाएगा, ऊपर tata की बैजिंग आपको काफ़ी लुक के साथ आपको देखने को मिल जाती है। और सिंपल से आपको हेडलाइट मिलेंगे विद पार्किंग के साथ, साइड इंडिकेटर मिल जाते हैं आपको सिंपल से विद अटैच फेंडर के साथ। और नीचे की तरफ आपको दो बम्पर मिलेंगे, दोनों के दोनों बम्पर आपके लोहे के रहने वाले हैं, ऊपर भी और नीचे भी। यहाँ पे आपको कुछ एक्स्ट्रा या एक्स्ट्रा फोग लैम्प वगैरह लगा सकते हो, या इसका इस्तेमाल आप फुटरेस्ट के तौर पे कर सकते हो अपना, अपना शीशा वगैरह साफ़ करने के लिए। यहाँ पे पैर रख के और यहाँ पे पकड़ के आप साफ़ कर सकते हो। इसका दो पर्पस दोनों के तरफ यूज़ कर सकते हो। और सेंटर में आप यहाँ पे अपना नंबर प्लेट वगैरह लगा सकते हो। यहाँ पे आपका टो की अगर बाय the way आपकी गाड़ी कल को कहीं भी ब्रेक डाउन होती है तो यहाँ पे आप टो कर सकते हो आराम से। ये आपकी वायरिंग कुछ इस तरह का इसका फ्रंट से व्यू होगा और यहाँ पे दिखेगी ये कुछ। यहाँ पे आपको एक नोजल मिल जाती है स्प्रे करने के लिए, जो कि ऊपर यहाँ पे आपको 80 की बैजिंग मिल जाएगी। 80 के ऊपर ये गाड़ी आपकी नहीं जाएगी, इसकी स्पीड लिमिट होती है जो कि इसकी 80 के ऊपर लॉक हुई होती है। अगर आप इसको खुलवाना चाहो तो आपको परमिशन लेनी पड़ती है गवर्नमेंट की या कंपनी की, दोनों की परमिशन लेनी पड़ती है, फिर आप इसको खुलवा सकते हो। और फ्रंट में आपको एक मिरर मिल जाएगा। अब बात करेंगे ड्राइवर साइड की, तो आपको दो साइड ग्लास ड्राइवर साइड देखने को मिल जाएंगे। ये आपका स्लीपर कैबिन है, इसी, इसी के लिए मतलब आपका कंडक्टर आराम से अपना पीछे रेस्ट कर सकता है। अगर आपकी लॉन्ग रूट गाड़ी चलती है तो ड्राइवर अपना दो ड्राइवर रखो और अपना एक गाड़ी चला रहा है, आपकी 24 घंटे ये गाड़ी चल सकती है और कंडक्टर का अपना आराम भी हो सकता है पीछे से। और यहाँ पे आपको एफ ई की बैजिंग देखने को मिल जाएगी ग्रीन कलर में, रिफ्लेक्टर बार येलो कलर में आपको मिल जाएगी। डोर हैंडल जो आपको सिंपल सा मिलता ही है सारी गाड़ी में एलपीटी में विद की के साथ ब्लैक कलर में, वही आपको इसमें मिलेगा। और ब्लैक कलर में आपको फाइबर का फेंडर मिल जाएगा विद यहाँ पे साइड इंडिकेटर के साथ कुछ इस तरह का। सी एट के आपको टायर्स देखने को मिल जाएंगे, काफ़ी अच्छे बेस्ट क्वालिटी के यहाँ पे अलॉय भी इसमें यूज़ किए गए हैं रिम। और यहाँ पे आपको दो फुटरेस्ट मिल जाते हैं जो कि आपके कैबिन के साथ ही अटैच रहने वाले हैं। ये BS6 phase 2 गाड़ी है तो इसमें आपको एयर फिल्टर जो यहाँ पे मिलेगा कैबिन के ठीक पीछे। पहले गाड़ी में आपका जो भी बी एस सिक्स गाड़ियाँ थी उसमें आता था आपका कैबिन के नीचे आपको एयर फिल्टर आपको देखने को मिलता था, बट इसमें ऐसा कुछ नहीं है।
कंपनी ने कुछ मॉडिफिकेशन किए हैं कि यहाँ पे अगर फ़िल्टर होता था तो आपका काफ़ी ज़्यादा चौक होता था वो, इसीलिए कंपनी ने इसको हटा के कैबिन के ठीक पीछे आपको दिया गया है, जिससे आपका एयर फिल्टर कम से कम चौक हो। यह पूरी की पूरी आपकी एयर फिल्टर असेंबली रहने वाली है। इसके ठीक पीछे आपको यहाँ पे यूरिया टैंक मिल जाएगा, जिसे आप डेफ बोलते हैं, डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड। यहाँ पे आपको मार्किंग मिली है, no water no diesel only DEF, diesel exhaust fluid. इसके पीछे आपको यहाँ पे डीजल टैंक मिल जाएगा, 250 लीटर का आपका यहाँ पे डीजल टैंक रहने वाला है। ये आपका लोहे का रहने वाला पूरा का पूरा, जो कि कई गाड़ियों में आपको प्लास्टिक का देखने को मिलता है। नीचे की तरफ आपको प्रोपेलर शाफ्ट मिल जाएगी, दो जॉइंट के साथ, विद यूनिवर्सल जॉइंट के साथ आपको मिल जाती है यहाँ पे आपके एयर कूप पे। अब बात करेंगे हम इसकी रियर की, तो यहाँ पे आपको सिंपल से बैक हेडलाइट देखने को मिल जाएंगे विद पार्किंग के साथ। यहाँ पे आपके बॉयस आर पार सेंसर्स अटैच होंगे और सिंपल से आपको हेडलाइट, बैक हेडलाइट देखने को मिलेंगे दोनों की तरफ। और यहाँ पे आपके जो कि स्पेयर व्हील है सेट का, वो आपको चैसी के साथ पीछे की तरफ कंडक्टर साइड अटैच होगा आपका। जो कि इसमें आपको सस्पेंशन सिस्टम यूज़ किया गया है, वो आपको यहाँ पे leaf spring suspension system use किया गया है। इसमें कुछ इस तरह का इसका कंटेनर रहने वाला है। अब बात करेंगे इसके, जो कि आपने देखा बी एस सिक्स, यहाँ पे आपका चैसी नंबर रहेगा। पहले आपने गाड़ियाँ देखी थी बी एस सिक्स, जिसमें आपको बड़े बड़े एयर टैंक देखने को मिलते थे, पूरे ही चैसी की तरफ लगे होते हैं। इसमें आपको ओनली वन एयर टैंक मिलेगा, जिसकी कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ के रखी हुई है। ये आपको बड़ा सा ड्रम एक बस एयर टैंक का मिलेगा। इसमें आपको एयर क्लच मिलता है और यहाँ पे एयर ब्रेक में देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपका 12 वोल्टेज की एक साइड की बैटरी मिलेगी विद मेन स्विचेस के साथ, विद कटआउट मेन स्विच के साथ। इसमें जो फ्यूल सिस्टम आपका यूज़ किया गया है वो आपका वॉश का फ्यूल सिस्टम यूज़ किया गया है। यहाँ पे आपका वॉश का फ्यूल सिस्टम है और यहाँ पे आपकी मेन पाइपलाइन और रिटर्न लगी हुई है। और ये आपका जो कि कैबिन है वो आपका काफ़ी भारा है स्लीपर कैबिन होने के कारण, तो इसीलिए इसमें आपको यहाँ पे हाइड्रोलिक जैक दिया गया है। यहाँ पे अपना up down up neutral up करने के लिए ऊपर की तरफ आप अपना आराम से यहाँ पे टायर लीवर लगा के अपना कैबिन ऊपर की तरफ कर सकते हो। यहाँ पे आपकी डिप स्टिक गेज देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपका स्टीयरिंग ऑयल डलेगा और 3.3 लीटर का इसमें आपको इंजन देखने को मिल जाएगा। 3300 सीसी का इंजन आपका रहने वाला है चार सिलेंडर के साथ और 40 नंबर आपको गियर्स मिलेगा इसमें। और जो वायरिंग है वो आपके जो गाड़ियाँ आती है पहले उनमें आपको जो लीवर मिलता था वो आपका लोहे की रोड का लीवर होता था, बट इसमें आपको वायर्स देखने को मिल जाती है, पूरी की पूरी वायर्स आपको मिलेगी न्यूट्रल की और गियर की। और यहाँ पे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, कैबिन को अप और डाउन करने के लिए कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगी। सेम चीज़ आपको रिफ्लेक्टर बार मिल जाती है, फेंडर मिल जाता है इसमें ब्लैक कलर का। तो यहाँ पे आपको तीन साइड ग्लास मिलते हैं, बट इसमें आपको कुछ इसमें इंस्टॉल थे बट इसमें खोले हुए हैं। यहाँ पे आपको तीन साइड ग्लास देखने को मिल जाते हैं। कुछ इस तरह का इसका व्यू रहा। अगर आपको और भी गाड़ियों के बारे में जानना तो कमेंट करके ज़रूर बताना। ये कुछ एलपीटी जो इसमें आपको काउल में भी आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आपको काउल की वीडियो देखनी है चेसी की तो आप मेरी लिंक में जाके या मेरी वीडियो में ऑप्शन में देख सकते हो। इसके बारे में मैंने पूरी इन्फॉर्मेशन दी है जो कि आपकी काउल रहने वाली है। अब बात करेंगे इसके हम एक्स शोरूम प्राइस के बारे में कि ये गाड़ी आपको ऑन रोड कितने की पड़ेगी और इसकी मंथली ईएमआई आपकी मिनिमम कितनी की पड़ेगी ये आपको। ओके, और बात करेंगे इसकी माइलेज के बारे में और इसमें आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिलेंगे उसके बारे में बात करते हैं।
इसमें आपको जो ग्रोस व्हीकल वेट मिलेगा वो आपको 18,500 केजी का ग्रोस व्हीकल वेट मिलेगा। आपको इस इंजन के बारे में मैंने पहले ही बता दिया। इसमें आपको 3.3 लीटर का इंजन आपको मिल जाएगा चार सिलेंडर के साथ, जो कि पावर जनरेट करेगा 160 हॉर्स पावर की। जो मेन चीज़ आती है इसका जो कि पे लोड है उसके बारे में बात करेंगे तो ये गाड़ी आपकी 13.2 टन पास करती है स्लीपर कैबिन में। वेरिएंट की बात करेंगे तो इसमें आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, cabin with chassis, chassis with load body और इसमें आपको एक काउल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब बात करेंगे इसके बॉडी लेंथ की तो इसमें आपको चार बॉडी लेंथ मिल जाएंगे। मिनिमम आपका सतारह फीट रहेगा और मैक्सिमम आपका चौबीस फीट रहने वाला है। चार ऑप्शन आपको मिलेंगे, सतारह फीट, बीस फीट और बाईस फीट, मैक्सिमम आपका चौबीस फीट। और बात करेंगे वारंटी की तो कंपनी आपको शेड्यूल के हिसाब से, सर्विस के हिसाब से तीन साल की वारंटी देती है, तीन लाख किलोमीटर के ऊपर। और बात करेंगे इसके गियर की तो इसमें आपको चालीस नंबर गियर मिलेगा, फाइव स्पीड गियर के साथ, वन रिवर्स के साथ। और बात करेंगे जो इसमें आपकी मैक्सिमम स्पीड लॉक होगी वो आपकी अस्सी के ऊपर लॉक की होती है, जो कि आपकी अस्सी के ऊपर ये गाड़ी आपकी नहीं जाएगी। फ्यूल टाइप में ये आपको ओनली डीजल में अवेलेबल रहेगी क्योंकि एलपीटी है। तो इसमें आपको जो फ्यूल की कैपेसिटी रहेगी, जो कि इसका टैंक है वो आपको 160 लीटर का भी मिलेगा और 250 लीटर का भी इसमें आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, वो आपको बत्तीस फीट में देखने को मिलेगा। और बात करेंगे इसके जो कि इसका यूरिया टैंक का, वो आपका 25 लीटर का रहने वाला है। इसमें आपको फीचर की बात करेंगे तो इसमें आपको पावर स्टीयरिंग देखने को मिलेगा, जो कि आपकी ड्राइवर सीट है वो आपकी फोर वे पे एडजस्टेबल होगी, टिल एंड टेलीस्कोपिक आपको होगी। और बात करेंगे इसकी एसी, इसमें आपको एसी नहीं मिलता है, किसी भी वेरिएंट में आपको नहीं मिलेगा। जो कि क्लस्टर मीटर है इसका वो आपका डिजिटल रहने वाला विद माइलेज इंडिकेशन के साथ। और इसमें आपको म्यूजिक सिस्टम जो कि ऑप्शनल में देखने को मिलेगा, मोबाइल चार्जर देखने को मिल जाता है, कप होल्डर आपको देखने को मिल जाता है। अब सबसे मेन चीज़ आती है जो कि कोई भी गाड़ी लेने के पहले सोचता है, वो है इसका एक्स शोरूम प्राइस और ऑन रोड प्राइस। इसका एक्स शोरूम प्राइस आपका है छब्बीस लाख तीस हज़ार आपका एक्स शोरूम प्राइस है। और इसमें ये गाड़ी आपको जो कि ऑन रोड पड़ती है वो आपको पड़ती है बत्तीस लाख इकतीस हज़ार की ये आपको ऑन रोड पड़ती है। अब बात करेंगे जो कि इसकी मिनिमम जो आपकी ईएमआई बनती है, कितने डाउन पेमेंट देके, दो लाख तिरसठ हज़ार आपको डाउन पेमेंट करते हो अगर आप मिनिमम, तो आपकी जो मंथली ईएमआई बनती है वो आपकी तिरवंजा हज़ार आठ सौ सतवंजा रुपये आपकी मंथली ईएमआई बनती है। फिर से मैं आपको एक बार रिपीट करके बता देता हूँ, अगर आपको ये गाड़ी लेनी है तो इसका एक्स शोरूम प्राइस है छब्बीस लाख तीस हज़ार इसका एक्स शोरूम प्राइस है और ये गाड़ी आपको ऑन रोड बत्तीस लाख इकतीस हज़ार की पड़ेगी। अगर आपको इसी तरह और भी गाड़ियों के बारे में जानना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं इसी तरह आपके लिए गाड़ियाँ लाता रहूँगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करना मत भूलना। धन्यवाद।